हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज हम सुबह सुबह ही यहाँ पे जो शादी की जो तैयारी है उसमें लग गए हैं। तो आज हम बनाएंगे करी, क्योंकि आज हमें मिक्सचर बनाना है तो उसके लिए हमें पहले सबसे पहले करी डांटना होगा। तो करी हम किस तरह से बनाते हैं ये देखिए, यहाँ पे सुबह हमारा हो चुका है और करी का जो हमारा छंच था तो वो थोड़ा सा छोटा था, इसलिए मैं बगल वाले घर पर गई थी लेने के लिए, उसको लेकर आ गए हैं। और अभी तब तक यहाँ पे जो मेरे बड़ा हैं वो स्टार्ट भी कर चुके हैं। तो अभी हम पहले जा रहे हैं उनके लिए कुछ नाश्ता वास्ता जो भी है वो बनाने के लिए, फिर उसके बाद मैं यहाँ पर करी डांटने स्टार्ट कर दूँगी। तो यहाँ पे पूजा जो है वो नाश्ता बना चुकी थी। तो हम यहाँ पे चावल के आटे से, हमारा इधर साइड इसको पनपुरवा बोलते हैं, तो हम पनपुरवा ही यहाँ पे नाश्ता में हम अभी इसको बना के दे रहे हैं। और इसमें लौकी जो है उसको घिस कर डाल दिए थे और टमाटर चटनी के साथ इसको हम देंगे सबको खाने के लिए। बेसन हमने यहाँ पे लिया था आठ के जी और बेसन के आटे को घोल करके उसको हम यहाँ पे डांट रहे हैं और उसी से हम बनाएंगे करी। तो यहाँ उसको गरम कढ़ाई में ही इस तरह से ऊपर से घिसना पड़ता है और इसी तरह से जो है करी वो निकलता है यहाँ पे। और मिक्सचर के सामान में बहुत सारा सामान लगता है, तो हम सब कुछ तैयार करके यहाँ पर रखे हैं। मतलब जिसको फुलाना था, मतलब पानी में डुबो के रखना होता है, उसको हम डुबो के रख दिए हैं। पोहा उसमें डालेंगे, मूंगफली डालेंगे, तो सब सामान जो है उसको लेकर रख दिए हैं। और सबसे पहले हम यहाँ पर करी ही डांट रहे हैं, मतलब बना रहे हैं। तो करी इस तरह से एक जन डांटता है तो दूसरे जन उसको निकालते हैं, तभी ये बन पाता है। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा उसमें जो छंचा है उसमें पानी डाल रही हूँ ताकि वो फिर से मतलब जम जाता है तो जमे नहीं और वो ऐसे ही रहे। फिर उसमें मैं डाल रही हूँ, उसके बाद यहाँ पे घिसना होता है। जो सूखा चीज़ है, मतलब जो मिक्सचर है, ये सारी चीज़ें हम पहले बना रहे हैं। तो अभी मेहमान नहीं आए हैं उतने, आज या कल सब आने वाले हैं। तो जब सब आ जाएंगे तब उसके बाद यहाँ पे मतलब काम करने के लिए बहुत सारा, बहुत सारे लोग हो जाएंगे। अभी कोई नहीं है, इसीलिए हम ही कर रहे हैं सारी चीज़ें। तो कल से सब आएंगे। उसके बाद हम आ गए थे अंदर और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो डिब्बे हैं, इनमें कि एक डिब्बे में लहसुन है और दूसरे डिब्बे में हल्दी, अचार, सारी चीज़ें जितने भी किचन का सामान लगता है वो सारी चीज़ें एक एक डिब्बे में पैक करके उसको दुल्हन को जो बेटी होती है उसको देते हैं। तो हम यहाँ पे सारी चीज़ें, किसी में मसाला, किसी में हल्दी, किसी में नमक, मतलब नमक तो नहीं देते हैं, शक्कर, चाय पत्ती और एक जो मेन चीज़ होता है वो है बड़ी, जो उड़द की दाल से बनाई जाती है। तो उस बड़ी को हम यहाँ पे दो इस तरह से डिब्बे में उसको पैक करके डाल रहे हैं और ये सारा सामान जाएगा पूजा के ससुराल।
और उसके बाद हम यहाँ पे जो भी हमारा चीज़ है वो हम दुकान से लेकर आ गए थे। तो यहाँ पे हमारे घर में बहुत बड़ा जगह नहीं है, छोटा है, तो यहाँ पे सारी चीज़ें हम नीचे ही रख रहे हैं। और इन चीज़ों को, ये सारी चीज़ें अभी मिक्सचर बनाने के काम आ जाएंगे। उसके बाद इनको हम मिक्स करेंगे सबको अभी। तो ये है पोहा, जो बड़े वाले पोहा रहते हैं उनको, उसको भी छान देते हैं। और जो छोटे वाले वाइट कलर के पोहा रहते हैं उनको भी मिक्स किए थे। मूंगफली है और ये थोड़ा सा जो है बूंदी, तो इस बूंदी को भी उसमें कड़ा करके नमक डालकर इसमें बनाए थे उसमें डालने के लिए। और उसके बाद यहाँ पे सुबह नहीं आया था, मैं दो दिन पहले ही आ गई थी, तो मैं अपना कुछ भी सामान लेकर नहीं आई थी। सारा सामान आज सुबह आया है। इसका स्कूल के दो दिन छुट्टी है और बाकी दिन वो छुट्टी लेकर आया था, तो सारा सामान जो है वो सब यहाँ पे लेकर आए हैं। और इन बोली में कुछ फ्लावर्स हैं जो मैं बनाई थी वो, तो वो भी सामान लेकर आ गए हैं। तो बहुत सारी बोरी है, किसी में मतलब नीचे बिछाने के लिए गद्दे हैं तो ऊपर बिछाने के लिए हैं। और यहाँ पे आते ही पूजा शुभम को परेशान कर रही थी और उसको मतलब इस तरह से उसको बहुत टाइम बाद आई आया है, इसीलिए उसको ये इस तरह से परेशान कर रहे थे और दोनों एक यहाँ पे खेल रहे थे। तो देखिए जो सामान है उसको अमित यहाँ पे ले लेकर आ रहा है। और आते ही शुभम यहाँ पे उसे अमित को भी परेशान करना स्टार्ट कर दिया। इन सब का ऐसे ही लगा रहता है, जब भी ये आते हैं तो चिल्ला चिल्ला के हमारा खुद का गला बैठ जाता है, पर ये सब की मस्ती ऐसे ही चलती रहती है। और यहाँ पे आ, कुछ दिन, एक दो दिन तो ऐसी ही धूप नहीं थी, पर आज धूप ज़्यादा हो रही थी तो हम दोपहर में कुछ भी नहीं बना पाए, इसीलिए इसके ऊपर में जो पाल है उसको हम थोड़ा सा छा रहे हैं ताकि नीचे आग जले और हम बैठ सकें, मतलब दोपहर में भी हम कुछ ना कुछ बना सकें, क्योंकि जब सारे मेहमान आ जाएंगे तो यहाँ पर खाना भी बनेगा, सब कुछ बनना स्टार्ट हो जाएगा। इसीलिए ऊपर में थोड़ा सा छाँव करने के लिए इस पाल को यहाँ पे उसको दे रहे हैं। हम यहाँ पे लकड़ी का देना चाहते थे, पर उस टाइम लेबर जो है वो नहीं आए थे तो नहीं दे पाए थे, इसीलिए आज ऐसे ही कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे सारी चीज़ें जो है मिक्सचर बनाने का उन सबको एक पन्नी के ऊपर में यहाँ पर डाल दिए हैं। उसके बाद सारी चीज़ें इसमें मिलाएंगे। अभी जो भी करी है, मिक्सचर है, पोहा है, सारी चीज़ें उसमें नमक भी डालेंगे। और जो एक डिब्बा हम यहाँ पे काला नमक लेकर आए थे, एक डिब्बा मार्तन सार लेकर आए थे, तो सबको यहाँ पर डालकर सबको अच्छे से मिक्स करना है अभी। और ये है मसरी, और मसरी को डुबो के रखे थे, उसको फिर सुखाए और उसको छान दिए हैं तेल से। तो यहाँ पे मसरी और जो रहड़ का दाल होता है उसको, इन दोनों को भी हम ऐसे ही छान के रखे थे, उसको मिला रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे जो बूंदी बनाए थे उसको मूंगफली और फिर सारा ही चीज़ें, यहाँ पे कुछ मीठा नीम पत्ती है और लाल मिर्च, लाल मिर्च को भी अच्छे से डाल दिए हैं ताकि थोड़ा थोड़ा तीखा ये लगे।
और मेरी आवाज़ थोड़ी आप लोगों को अलग लग रही होगी क्योंकि यहाँ पे जब से आए हैं तब से हम नीचे सो रहे हैं और मौसम ऐसा है कि कभी कभी बारिश हो रही है और बहुत ज़्यादा ठंड भी हो रहा है, तो इसीलिए गला जो है वो मेरा बैठा जा रहा है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें मिक्स हो रही है। मिक्सचर जो है वो पूरी तरह से बन जाने के बाद सबसे पहले यहाँ पे हम पूजा को जब लगन बारात आएंगे, मतलब फलदान के लिए आएंगे, तो हम ये जो एक आप ड्रम देख रहे हैं, इस ड्रम में भरकर, एक ड्रम भरकर मिक्सचर जो है उसके ससुराल देना होता है, इसीलिए और यहाँ पे मैं इसको भर रही थी। तो ये ड्रम जाएगा उसके ससुराल, बाकी जो बचेगा वो हम नाश्ता वास्ता देने के लिए और फिर शादी में देने के लिए काम आएगा। तो ऐसे ही एक ड्रम में मिक्सचर जाता है और दूसरे ड्रम में कुछ मिठाइयाँ, उस टाइम मैं दिखाऊंगी आप लोगों को, कुछ टाइम मिठाइयाँ भी जाती है। उसके बाद जो है हम खाना वाना खा चुके हैं अभी रात के टाइम। और जितने भी मिक्सचर बनाए थे तो जितने भी बड़े बड़े सामान थी उन सबको हम यहाँ पे मांज धोने के लिए, मतलब सब तेल से ऐसे चिप चिप कर रहे थे, तो सबको साफ़ करने के लिए हम यहाँ पर लेकर आ गए थे। और उसके अगले दिन का क्लिप है, अगले दिन सुबह का। तो डेली सुबह और शाम हमारा लगा ही रहता है ऐसे ही। और आज सुबह हम मिक्सचर हमारा बन चुका है, अब यहाँ पे हमारा बनेगा लड्डू। लड्डू के लिए पहले चाशनी बना चुके हैं और अभी लड्डू को इस छोटे से जो आप जरा बागी देख रहे हैं इसको, इसमें हम इसको झाड़ते हैं। तो यहाँ पे कुछ रंग वहाँ डाल रहे थे ताकि अच्छा दिखे, कलरफुल दिखे, इसीलिए यहाँ पे रेड कलर, ऑरेंज कलर, ये जो भी कलर आया था उसको डाल रहे हैं। और एक आएगा ग्रीन कलर का, तो इन कलर को थोड़ा थोड़ा उसमें मिक्स करेंगे ताकि ये कलरफुल दिखेगा और अच्छा दिखेगा। लड्डू जो है वो हम अभी पूरे दस किलो के बना रहे हैं। बाकी अगर दस किलो का आटा है, मतलब दस किलो अगर कम हो जाएगा तो फिर बना लेंगे एक दो किलो ऐसे। तो यहाँ पे देखिए कलर उसका अच्छा आया था, उसको चाशनी में उसी टाइम डुबो दिए थे। और डुबो देने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मेरी माँ और मेरी जो मतलब अगल बगल में जो भी हैं सबको हम यहाँ पे बुलाए थे। तो ये बड़े बड़े रुई जैसे बना रहे हैं लड्डू। तो ऐसे दस लड्डू बनाए जाते हैं और इसको अभी अगर ऐसे ही छोड़ देंगे तो ये फट जाता है, इसीलिए इनको एक साड़ी में हम अच्छे से टाइट करके बांध कर रखते हैं। और दस लड्डू जो है इसको भी, ये भी जाएंगे पूजा के ससुराल, ये नेग होते हैं, तो ये दस लड्डू इस तरह से देंगे। फिर बाद में जो खाने पीने के और जो भी काम आएंगे उनको छोटे छोटे हिसाब से बनाएंगे। तो इसीलिए अभी साड़ी में इनको अच्छे से बांध के एक टब में रख रहे हैं। फिर दो तीन दिन के बाद इनको हम निकालेंगे तो ये नहीं फूटते हैं। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा।